high ping. अभी ना हर एक बंदे का भाई जो पिंग है वो है बहुत ज़्यादा हाई आ रहा है। चाहे आप भाई वाईफाई पे खेलो या फिर भाई आपका इंटरनेट जो है फ़ोन इंटरनेट बहुत ज़्यादा फास्ट है, एयरटेल, जियो, जिस पे भी खेलो, फिर भी ना हर एक बंदे का अभी प्रॉब्लम हाई पिंग का आ ही रहा है। तो इस वाले वीडियो में बात करने वाले हैं इसी हाई पिंग के बारे में एंड भाई हर एक का सॉल्यूशन बताने वाला हूं, चाहे bgmi सर्वर का प्रॉब्लम हो या भाई इंटरनेट आपका स्लो या भाई और भी कोई तीसरा प्रॉब्लम क्यों ना हो, चालीस एमओ ग्लिच और भाई कुछ भी चीजें इस वाले वीडियो में सारा भाई आपका सॉल्यूशन हो जाएगा। तो वीडियो में पूरा बने रहना एंड भाई इस वाले वीडियो में बात लाइक करते हैं हंड्रेड लाइक का, तो हंड्रेड लाइक जरूर से कंप्लीट कर देना। तो चलो यार फटाफट वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं किन किन वजह से हमारा पिंग हाई होता है। तो सबसे पहला जो प्रॉब्लम है वो भाई इंटरनेट स्पीड को लेकर एंड सेकंड bgmi सर्वर, जो कि bgmi सर्वर का अभी प्रॉब्लम चल रहा है, एंड थर्ड 5G नेटवर्क, जो कि भाई रिसेंट अभी भाई 5G नेटवर्क के कारण कुछ भाई 40 एमओ ग्लिच और भी बहुत सारे ग्लिच आ रहे हैं। तो चलो यार वीडियो शुरू करते हैं। तो भाई सबसे पहला जो प्रॉब्लम लेके चलते हैं वो भाई bgmi सर्वर को लेके। अब देखो यहाँ स्टेप नंबर वन, अब देखो जब भी आप भाई bgmi में सर्वर के वजह से प्रॉब्लम आ रहा है, आपका इंटरनेट सही चल रहा है, तो आपको क्या करना है, अपना ऐप सेटिंग में जाना है, जो भी bgmi का सेटिंग है, और सबसे पहले यहाँ जो है कैच फाइल जो है आपका bgmi जो भी पांच एमबी दस एमबी का कैच फाइल बनाए इसे भाई रिमूव कर देना है। अब बढ़ते हैं स्टेप नंबर टू पे। अब देखो यहाँ क्या करना है, जब भी आप कैच फाइल हटा दो उसके बाद आपको गेम ऑन करना है, सेटिंग में आना है और अपना जो गेम है वो भाई लॉग आउट कर देना है। लॉग आउट करने के बाद जैसे ही लॉग आउट लॉबी पे आ जाओगे, ये वाला पेज खुलेगा, तो यहाँ आपको साइड में रिपेयर का ऑप्शन मिलेगा, रिपेयर वाले पे क्लिक करना है एंड भाई आपको उसके स्क्रॉल डाउन करना है। देखो सबसे ऊपर वाले में टिक रहेगा ही और भाई सबसे नीचे जो रिपेयर रिसोर्स वाला है इस पे आपको टिक कर देना है। और यहाँ से भाई फिर से आप रीचेक कर लो, अगर भाई कहीं दूसरे जगह और टिक कर देते हो तो भाई आपका जो डाटा है वो भाई खत्म हो जाएगा। सिंपली यहाँ ओके दबा देना है एंड ओके दबाने के बाद जो आपका गेम है वो भाई एक बार रीस्टार्ट होगा, तो नॉर्मली रीस्टार्ट कर लेना है। और जैसे भाई रीस्टार्ट आपका होता है उसके बाद भाई ना आपका मतलब 17 से 18 एमबी का जो है वो भाई एक अपडेट लेगा, जो कि रिसोर्स पैक अपडेट होता है। अब देखो क्या होता है, बहुत धीरे धीरे पहले हम लोग को रिसोर्स पैक मिलता है एक एमबी दो एमबी ऐसा करके, इसके वजह से ना भाई सर्वर में थोड़ा इशू आता है जिससे भाई हमारा लैग करता है। अब नॉर्मली फिर से आपको भाई जब अपडेट हो जाए फिर से रिस्टार्ट करना है गेम एंड भाई फिर से आपको लॉगिन कर लेना है। और भाई लॉगिन पे पाओगे तो आपको पता है कैसे लॉगिन करना है, आपका भाई कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा लॉगिन होने में। और नॉर्मली जब आप लॉगिन हो जाओगे तो आपका भाई कोई भी डाटा जो है वो लॉस नहीं होगा, बस एक एक एमबी का आपको फाइल मतलब जो भी मैप में रहेगा वो डाउनलोड करोगे और डाउनलोड हो जाएगा। अब बढ़ते हैं भाई इंटरनेट इशू के वजह से। देखो इंटरनेट इशू अगर भाई आपका कर रहा है तो सबसे पहले आपको जाना है मोबाइल सेटिंग में और यहां भाई आपको सर्च बार में सर्च करना है डीएनएस। अब भाई डीएनएस सेटिंग के बारे में बहुत सारे बंदे को पहले से पता होगा, बट भाई बहुत बंदे को जिसे नहीं पता है वो भाई डीएनएस सेटिंग में जाओ और प्राइवेट डीएनएस क्लिक करो। प्राइवेट डीएनएस क्लिक करने के बाद आप भाई यहाँ जब भाई इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे प्राइवेट डीएनएस पे, तो यहाँ आपको लिखना है D N S dot Google dot com, आपको नीचे लिख के भी आ रहा होगा एंड भाई इसे आपको भाई सेट कर लेना है। अब जब भी भाई इसे सेट कर लोगे ना, तो अगर भाई आपका जो पिंग का इशू आ रहा है ना वो भाई तो प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा मैक्सिमम टाइम।
एंड भाई अगर और भी आपको 40 एमओ ग्लिच या और भी कोई ग्लिच हो रहा है तो दूसरा सेटिंग करना है, सेटिंग में जाना है, मोबाइल नेटवर्क में ना जाना है और भाई जो भी सिम से आप भाई यूज कर रहे हो अपना इंटरनेट उसमें जाना है, वहां आपको four G, three G, two G select करना है। ये भाई मैंने आपको पहले भी बताया था, अगर भाई फाइव जी आपका सेलेक्ट हो रहा है तो उसे भाई हटा देना है एंड भाई four G, three G, two G select कर लेना है। एंड भाई ये करने के बाद आपका जो मैक्सिमम प्रॉब्लम है सारा सॉल्व हो जाएगा। एंड और भी आपके साथ कोई भी प्रॉब्लम होता है तो नीचे मुझे कमेंट करके बताना है। एंड भाई इंस्टा आईडी भी दिया गया है, वहां जाके मुझे पूछ सकते हो। एंड भाई अगर जो आपका बिल्कुल भी इंटरनेट नहीं चल रहा है, कोई भी आप BGMI के अलावे भी कोई भी एप्लीकेशन यूज करना चाह रहे हो या कुछ भी कर रहे हो, यूट्यूब नहीं खुल रहा है, अगर पूरा इंटरनेट ही खराब चल रहा है तो आपको नॉर्मली क्या करना है, कोई भी नंबर पे रैंडम कोई भी नंबर पे एक कॉल कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ भाई 198 पे कॉल कर लेता हूँ और भाई कॉल कट होने तक का वेट करना है। जैसे कॉल करोगे तो आपका इंटरनेट फास्ट हो जाएगा, नॉर्मली बहुत ज़्यादा फास्ट हो जाएगा। और भाई कॉल कट करने का वेट करना है, जब कॉल कट कर हो जाए तो आपको भाई एक बार फ्लाइट मोड ऑन करना है, ऑफ करना है, आपका जो इंटरनेट स्पीड है वो भाई बहुत फास्ट हो जाएगा और उसके बाद आप नॉर्मली गेम खेल सकते हो। तो बस आज के वीडियो में यहीं तक, मिलता है कोई नेक्स्ट मजेदार वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।